अमर बेटे, अलाम गाने के क्या जरूर थी? थोड़ी देर और सोल ले थी? विनोद और अशो के हॉस्टल जाने का टाइम हो गया है न मा? अरे, उन्हीं तो मैं तयार कर दूँगी, तो आर थोड़ी देर सोले देखो मा, आपको इतना सारा काम करना है मुझे मालूम है, आज आपको ये सारे कप्रे सीकर देने है मैं अपना काम करता हूँ, आप अपना काम कीजिए जाए गरम, चाए पियो भाहिया, ये लो त्याए लो तुम उन्हें मुझीग सुना कर क्यों उठा दियो आड़ी कहते थे, बाच्छा अगबर को तंसें संगीट सुना कर जगाता हूँ अच्छा अच्छा, इहान ना कोई अगबर है और ना ही ये तंसेंग तुम दोने जल्दी चाय पिकर तयार हो जाओ, ठीक साथ बज़े रिक्षा आ रही है, समझे को ममे फॉपो, फॉपो, फॉपो मारा जा गए, बच्चा लोग रिक्षा आ गया, चलो फटाफाट लीजी अंकल चाय अरे वा, इतने जल्दी तो मंदिर में भी परशाद नहीं मिलता, और यहाँ चाय फटाफाट नमस्ते माजी नमस्ती माजी, आप सत्मुछ नसीब वाली है, जो इतना अच्छा बेटा मिला नसीब वाला ता मैं हूँ, जिसे अतनी अच्छी माम मिली है अरे वा, माम तयार हो गए, चलो, नाश्ता कर लो बेटा, चाय बहुत अच्छी थी, इश्वर तुम्हें सुकी रखे अरे तू कहां जा रहा है, मैं इनका सावन बैग में बढ़ने जा रहा हूँ, टायम बढ़ जाएगा पहले नाश्ता तो कर ले, मैं नाश्ता बाद भी कर लूँगा तो जरूर पिछले जनम में इनकी मा रहा होगा तुम्हारे डाडी की बड़ी इच्छा थी, कि तुम दोनों पड़ी कर बहुत बड़े इंसान बनो डाडी को प्रणाम करो तुरा और सर जुखाओ यह क्या शीला, अरे तुम जा गई शीला मैं सुई कहां थी, मैं तो जा गई हुई थी चलो चलो, अब डो मत, देर हो रही चलो देखो भीया, इनको सम्हाल कर ली जाना और होस्तिल के अंदर के पहुँचा आप चिंता ना करें, मैं इनको कमरे के अंदर तक पहुचा क्या हुआ तुम लोग पढ़ाए करना जाला सोना मात चलो बच्छा चलो, बैटो बैटो, बैटो, चलो बैटा आजा, आजा मा, परे चाय पीलो तुम भी तु पीलो नहीं मा, मैं जाने का टाइम हो गया है सुबह ओडते ही लोगों का अगबार में जाना चाया न और मा, मैं अगबार की दोसों काप्र बेच लेता हूँ अच्छा मा, तुम दोपार को बाजार मत जाना मैं उदर से सबजी लेता हूँगा और शाम को जब मैं गारज में काम करने जाना तुदर से बाजार लेका हूँगा अरे हाँ मा, ये कल के आत रुप है, ये लो मा, तुम रो रही हो, क्यों रोने लगे तुम, बोलो ना तू नहोता, तुने जाने ये घर में कैसे चलाती शार्दा, शार्दा कान है ये? हमारी कंपनी में चपरा सी ना, रामू, ये उसी का बेटा है रामू और उसकी वी दोनों बगहन की छट की नीचे दपकर ये अनात होगे बिशारा, कोई ने इसका कंपनी के मालिक ने गाई इसे अनात आश्रम में जाकर छोड़ा तो मैं इसे वहीं ले जा रहा था सोचा तुमसे भी मिलता जाओ मुझे अनात आश्रम बेजबा तुम भी अजीब बाप हो लोगों ने कहा कि इसे अनात आश्रम ले जाओ तो तुमने उसे वहीं पहुचाने लगे हमारे घर में तीन बच्चे हैं एक और खा भी लेगा तो क्या बता जाएगी यही रहेगा भाई अब तुम कहते हो तो इसे यहीं रख लेता है ओ जैसे सच मुझे तुम इसे आना था श्रम ले जाते इसलिए मुझे से मिलने आए ना शाला दरसल मैं भी यही चाहता था अब हम यह कहेंगे हमारे दो नहीं तीन बेटे हैं इन्होंने तुझे यहां लाकर मुझे पर बड़ा ही उपकार किया ठैडी का अपकार मुझे पर है मा अगर वो मुझे यहां नहीं लाते तो मेरा क्या होता क्या होता कितनी मेहनत तु करता है उसका माई से तु कहीं भी रह लेता आराब सिखा पी लेता लेकिन मैं मा किसको कहता मेरे राचा शारदा बहन घर में है आईए एक बाल भाई अंदर आईए सलाम एक बाल भाई जीती रहो कैसी हो बहन सब खेरियत से तो है मिली चे आप मेरे कपड़े दिये थे वो सब तयार है बागी के कल हो जाएंगे क्या सूच रहे हैं मुझे पिरकुल उमीद नहीं थी कि इतनी जल्दी सारे कपड़े तयार हो जाएंगे लगता है मशीन चलाते चलाते तुम खुद भी एक मशीन हो गई हो पता नहीं मैं क्या बन गई हो लेकिन इतना जरूर जानती हो कि कपड़ों के साथ-साथ मैं अपने उन सबनों को भी जोड़ती रहती हो जो टूट गए हैं बिखर गए हैं लेकिन अब नहीं बिखरेंगे हाँ तुम्हारी मेहनत का धागा इने दिखरेंगे नहीं देगा और फिर शंकर भाया की नेकी तुम्हारे साथ है यह तुम्हारे रुपए शुक्रिया खुदा हाफिस खुदा हाफिस जीते रो ममी हम दो पास हुए अच्छा और ऐसे ऐसे नहीं यह दरो फॉस क्लास से पास हुए है युशा पाश और तु? मैं भी फॉस क्लास से पास हुई ममी, मैं कहीता है ठाना वे शुला भी पड़ने मेए तेज है और तेरा क्या हूआ? मैं भी पास हो गया तो क्या हूआ? इसका थर्ड क्लाश परस्ट और सेकंड फे भी अच्छा है अब तुम लोग जाओ अपने डाइडी से आशिरवाद लो कि तुम सब को जीवन की हर परिक्षा में सफलता मिले जाओ कि अब लोग़ तुम सबका झाल में ओर अबधर्ण से कि तुम से कि तुम से कि अच्छा लोगले कि उराहाईछ जाओ तुम लोग़े कि आओदार्ण टुम से कि रख़जर्ण कि अजर्जाज कर भाज झाल झाल कि अजर्च पुर्प्स झाल कि अजर्च झाल प्रफ़ कि अजर्च झाल जाल झाल करना वे बतल प्रवाज़ में प्रवार कर दो बाद है कर दो बाद है कर दो बार कर दो कर दो यह क्या माँ? तुम्हारे पिताजी की याद आ गए आज अगर वह हमारे पीछ होते तो कितने खुश होते यह तो सच है माँ पिताजी की कमी कभी बोरी नहीं हो सकती लेकिन यह भी तो सच है कि तुम्हारे आशिरवात से आज तुम्हारे इस बेटे का गैरेज खूप चल निकला है सारे घर का बोज मैं खुद अकेला उठाता हूँ इसलिए अब तुम्हें यह मशीन चलाने की कोई जरूत नहीं एकदम करेक्ट इसकी आवास तो मेरे लिए संगीत बन चुकी है इसकी सुई से मैंने सिफ कपड़े ही नहीं अपने सपनों को चोड़ा है तुम लोग कहते हो तो मशीन चलाना छोड़ दूगी लेकिन तब जब अशोक कमाने रख जाया सच्मा अरे इसका मतलब अरजी मुन्जूर और इस खुशी में जिसको भी लिफ्ट चाहिए फॉरन तयार हो जाओ मेरी सवारी गार जा रही I'll get my books Wait for me और भया मैं तुम बस में चली जाओ क्यों क्यों मैं बस में क्यों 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 मैं बस में क्यों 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 मैं रिसाइकल पर सिर्फ अरे भाई जबके मेरी गाड़ी रेड़ी है तो उसकी डिलिवरी क्यों ने देते पर मेडम डिलिवरी देने का काम हमारे साब का है अगर तुमारा साब शाम तद नहीं आया तो क्या मैं इसका वेट करते रहूंगी देखो मुझे अर्जन खंडला जाना है यह लो तींच रुपे थे लो जी रखो पर मेरम अभी टेस्ट सुना बाकी यह गाड़ी का शाट आप लल्लो अरे येस बास लडलो यहां जो गाड़ी थी कहा गही अरे वुमेह नवाई थी जबरौसी ले गही लेकिन उसके पईयों के अगब्ल टाइट करना बाकी रहे देखे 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 लेगे है कहा गही वो क्यारेश यह अगर दम्खंडला जाना है कॉपे नहीं कि ए तोस्ट रहा है बन्यून सबस्ते प्रेपप नहां बढ़ दो जो रहा थे सकते हैं वहार है कि बढ़ मुझे जा कर दो मुझे इन है प्राइब एंचात, बख्चात, लुटाये, बख्चात, लुटाये, बख्चात, लुटाये, ऄप्चात! झाल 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 कि कहीं लगी तो नहीं ठोड़ टो तो नहीं तो नहीं ठोड़ तो नहीं पट़ी तो नहीं हो जुद्व तक्दिर अची थी किसकी अपनी एच्की क्या मतलब का? मतलब चार भूगे बेडियों के दीच में एक भेड फांजये तो मतलब बताने की जरूद पढ़ते हैं हुआ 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 कि बस्ता हुआ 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 हे गरिए इ diversion अबस्ततततते हो! हुआ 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 है अब आप ये कहेंगी कि आपनी मेरी जान बचाएगी उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी नहीं नहीं अच्छा तो फिर आप ये कहेंगी कि आज मेरी बियुकृफी की वज़े से आपको बहुत तकलीफ उठानी पड़ी उसके लिए आम बरी बरी सॉरी तो फिर आप ये जरूर कहेंगी, कि मेरी वजय से आपके सर पर जो चोट लगी है, इसके लिए आम वरी-वरी मैं आपसे ये कुछ नहीं कहूंगी, मैं आपसे सर इतना कहूंगी, कि आपको मेरे साथ दक्तर के पास चलना पड़ेगा, पाके आपके इस चोट की मरम पटी हो सके चलना तो आपको मेरे साथ पड़ेगा, मेरी मोटर साइकल पर अब आप आएंगी आ रहे हो बड़ी साई ही हमारी प्रक्रीर का सारा तस्वीर दिखाओ नहीं, no if and no but, एक दम क्लियर कट साफ साफ बताओ नहीं अ सो डड़ी, क्या मुसीबत है, चानिक कि गाराग में आशा ने गाड़ी दिये, अभी तक लेकर नहीं आई मैं कित्ती बार आपके खा, एक गाड़ी और ले मुशिए, मगर आप तो में पात ही नहीं सुनते क्यों सुनों, एक लाप रुपया बियाज पे चलाऊँगा तो तीन रुपया सैक्रा के हिसाब से तीन हजार रुपया घर में आ जाएगा अगर एक लाप में गाड़ी खरीद हुआ तो दो अजार क्लियर कट आउट, मैं तो पंदजी ये गाड़ी भी बेचने के चकड में हूँ आपके चोर समयच में आई बोर कीछे, लाइए सुर रुपया दीजे टेक्सी का, मुझे जूँ तक जाना है टेक्सी में क्यों, बस में चली जा, चार रुपय में आना जाना हो जाएगा, चंचरदाट जियो, ये ले सौर रुपया, और छुट्टा करा के चार रुपया बेबी को दे दे, अरे बिटिया सुनो तो, हम करा सर जी और बिटिया रानी पोईसा ले गई, वो पैसा ले गाट लोगा, लेकिन वो तो पचार रुपया काच लूगा, पंड़ा जी, इस दुनों लड़किया तो मेरे को कंगाल करके चोरेंगी, आप देखकर बताओ कि इन दोनों को मैं विदा कब करूँगा, और लाकों का दे लेकर मेरी बहु कब आएगी, कब आएगी, बहु है साई, फिर से लाकों का दे जंदर, वो तो बात की बात है, रेखाएं ये कहती है, तो उसके पैदा होते ही आप कंगाल हो जाएगी, कंगाल, अरे नहीं साई, नहीं कुछ कड़ो, अब मैं कंगाल नहीं होना चाहता, काराची से दो इलाची लेकर चाहता था, पेट काट क एक न्यूज लाया हूँ, क्या, एक महातमा जी ने मुझको कहा, जल्दी तुमको बेटा होगा, इस उमर में चेहरा तो देखो, मुझको डैडी, आपको नहीं, उनने मुझको कहा, जब तुमको बेटा होगा, तो तुम फॉराँ खराँ पदी बन जाओगे, इसलिए मैं फ आपने पास रखिये, मैं जाता हूँ, थैंकि वरिवाच, अड़ी, दो रुपया तो बचे, गंगारा, क्या कह रहा था जू, मैं कह रहा था थे, आप मेरे लिए लड़कियां ढूनना शुक्र थी, अरे बाबा, तुझे पता नहीं, तू क्या कह रहा है, तुम मुझे लड आज ये कहें, कि तू शादी के मंदल पे जैसी दुलन के साथ साथ पेड़े लेने लगेगा, तो तू बाद, अरे तू ऐसी मेरा, केरा पुत्रो है, अरे जवादी में मरते वक्तो वैसी बड़ी तक्लीम होटी है, बेक्ता है, किस किस रहा है, जाए मुझे बड़न रहे है, शुक्र है बगवान का, ज्यादा चोट नहीं है, गलती मेरी थी, और सजाएन को मिली, नहीं मा, गलती तो मेरी थी, गाड़ी तयार करने के बाद, पईयों के नट बोल टाइट कर देना चाहिए था मुझे, गयराजवालों ने मुझे काफी ह लेकिन मैं जवरदस्ती गाड़े लेकर चली गई, गलती मेरी थी माजी, तलती किसी की भी हो, इसी बहां में आपसे मुलाकात तो हुई, बरना इसमें बड़े बापकी बेटी होमारी इस चोटी सी कुटिया में क्यों आती, दौलत से कोई बड़ा चोटा नहीं होता, लेकि अदर में सबसे बड़े दौलत तो ये हैं, जिन्होंने मेरे इज़त बचाए, इसने तो तो हतों को बचाया है आज हमने यम्राज को चुना लगा दिया नहीं प्याज कर ली है इसलिए हम सात पेरे लिडेंचोंusan मेरेझ कर ली है यम्राज डाल डाल तो मैं पाथ touch आप हमें होलसिल में आशिवा दीजिए, हम कर रहा है, क्या बाग यह कर को नहीं सकता है आई तुझिप करो जी, यह किस किसम की शादि है, घुडा है ना गारी है ना बजा है ना बज़ है यह सब नहीं हो, तो क्या हो डैडी? हमें इतने अच्छी भाबी तो मिल गी अब तो मुझे बच्चे का कुछ करना ही पड़ेगा राब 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 याब क्या कर रहा इस उमर में और बच्चा अरे पगड़े बच्चे की बात ने कर रहा गंगू के बच्चे की बात कर रहा अब हमको डॉक्टर के बाद जाना पड़ेगा और रास्ता बन क्लियर कट क्या नो पार्किंग अमर अमर मेरी गाड़ी फिर से खराब हो गई चलो ना तुम्हारी गाड़ी इसी तरह खराब होती रही क्यूंकि तुम्हें उंगली करने की बहुत बुरी आदत है तुम आपने लेक ड्रीवर क्योंने रख लेती बूरा लिया लेकिन मुषे ड्रीवर के साथ साथ एक अच तुम चलो ना प्ली मेरे बास टाइम नहीं है चलो ना प्ली क्योंतना बाउग आई हो जी और भी गाड़ी है ठीकर ने इसलिए मुझे जाने जीज़िए नहीं आ सकता हूं मैं जलता नहीं चलता चल तुझे देखा मैंने जबसे तेरे पीछे पड़ी हो तबसे मुझे देखा मैंने जब से तेरे पीछे पड़ी हो सबसे अब बाद जा कहना प्या भर्ड़नी लेके आजा मेरे राजा अब तो आजा मेरे राजा अब तो आजा क्या मिलेगा पीछे पड़के मर जाएगी नाक रगड़के कुछ भी तू कर ले तुझको दिल आदूगा मैं दिल जानी मेरे राजा अब जा दिवानी मेरे राजा अब जा दिवानी मेरे राजा दिवानी जवानी की बिचली जलाते जी तुझको मैं सावन का बादल बुझा दू भाद उसको मेरे प्यासे दिल में आगसी खड़की है फसाए लड़के को तो कैसी लड़की है मिलेगा पीछे पड़के मर जाएगी नाक रगड़के कुछ भी तू कर ले तुझको दिल ना दूंगा मैं दिल जानी मेरी रानी जादिवानी मेरी रानी जादिवानी जादिवानी कि अढ़के भी तुझको रानी कि आगके अढ़के तुझको कि आगके वह बानी बुला के धोखे से सकाए क्यों ऐसे बड़ा पे जर्दी है जलाए क्यों ऐसे देर हो जाएगी मुझे घर जाने दे सुहाना कासम है पास को आने दे चल छोड़े रस्ता मेरा ना कर ऐसे मनमानी अरे रो मत अले लो मत सीने से तुझको लगालों और में तुझको बशालों आखों में तुझको बशालों और सुन बहा तुझको ही दिल दोंगा मैं दिल बर जानी कजी हाएएएए! बैूजर भी है इज क्यों डिटी। यही है वो जारजुनर आमर? और ही मेरी बड़ी बहन right уд जाए जिए अजिवी तरफ तुम्हारी बड़ी बहन, मेरे बड़े भाई के साथ ? क्या? इसमे हैरान होनी कि क्या वात ? बड़ी बड़े के साथ ? छोटी-छोटे के साथ ? अब चलोगी, लेट दमेंचोई, एंजय और सुना नहीं भाया नहीं कहा, अरे आओ आओ खोटे राम जी और सीदे उपर चले जाओ, जैसा मैंने समझाया था बेलकुल ऐसा ही कर रहा, आप बिलकुल फिकर मत किजिए सेट जी, खोटे का कमाल तुदेखिये, जितकार, अरो हम करा सेट जी, अगर गंगा राम की तबियत खराब है, तो डॉक्टर खरे को बुला लेते, ये कमपॉंडर खोटे को कहो बुला लिया, अरे चंचरदाश, खोटे ही खोटा काम करे है, वो पहले गंगा राम को इंजेक्शन देकर बेहोश करेगा, और उसके बाद नस कट, कि के बाद हम क्लियर कट, सेफ हो जाएगा, सेफ, ये अचानल क्या होगे उनको, कमपॉंडर उनके कमरे में क्यों गया, अरे चिंता की कोई बात नहीं है, गंगा राम की तडियत थोड़ी उपनीचे हो गई है, कमपॉंडर खोटे के अंदर जाते ही, कट, मेरा मतलब है सब क् ठीक हो जाएगा, तू अंदर जा, फिगड़ की कोई बात नहीं है, जा, आचो, आज की रात नया जांद लेकर आई है, आखबर आई है, मैं भी तो, ये लोग, पूरे हजार है, मामला समझ गये ना, हाँ, खोटे-खोटा का बहुत जल्दी समझ जाता है, उन से जाके क्या होगे, क्या हजार बूपया ले लिया, नस के बार में कौन बोलेगा तेरो बाप, ने, कह धूगा के नस क्ट، समस्जदार हो, बड़े समझ êtesार हो, डॉक्तर कहड़े का अक्भाउंड होना है, इस लिए खराह खोटा हा रह समस्ता हूँ, चलो, चलो मिस्टर लल्वानी वड़ी मैं भी तो सिंधी का बेटा हूँ अरे तू आदमी है की शैतान है क्या मतलब अभी क्या था अभी आगया मामुली साथ तो काम था एक ही जटके में हो गया मतलब क्लियर काट सफाचट है माजी आज से मैं कटिंग क्लास जाइन करना चाहती हूँ अरे तो तू इतने बड़े घर की लड़की है कटिंग क्लास जाइन करके क्या करेगी सिलाई सीखने के लिए अच्छा माजी मैं चलती हूँ अरे अरे सुन्य तो अगर सिलाई सीखनी है तो कटिंग क्लास जाइन क्यों करो मैं सिखा देती हूँ अरे यही तो मैं कहना चाहती थी मुझे आजी सिलाई से सिखनी है अरे आप ये और भाई ने क्या हो रहा है यह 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 ज़ता आनी कियो चल दूदी है जब देखता हूँ कुछ न कुछ करती रहती हूँ भाई हमें पीछे पड़ गई है किसे सिलाय सिखा दूँ तुम बुरा मत मानना माँ मगर इसके पीछे पर जाने की बहुत बुरी आरत है तुम दुपरे तोगे नहीं मां मा मैं वकारत के इंधार में फस्स क्लास से पास हुआ हूँ अच्छा अच्छा के डैडी ने चार हजार रुप मैने की नौकिक डेदी है अच्छा अरे तो फिर मिठाई के डबा लेके क्यों घरे हो ये मुझे दे दो और पॉरन मा के परों में जुग जाओ आपका हग तो ही चाचा जान अगर आप में होते तो मा को घर बैठे बैठे स्वाई का काम कैसे मिलता फिर ना जाने काम गुणे लिए उन्हें काहां बटक न पड़ता है आपने हमें बहुत सहारा दिया है सहारा तो वो देता है बहन इंसान तो सिर्फ जरिया होता जैसे अमार मिठाई खिलाने का जरिया तुम हो अरे मैं तो भूली गया था माफ करना चाचाचा जान चाचाचा जान माने एक बादा कि था कि जैसे हम अपने प्र अपर खड़े हो जाएंगे यह सिलाय करना बंद कर देंगे इसलिए आज से आप एक कपरे नहीं लाएंगे तो बैटर होगा जिस दिन पहली बार मैं यहां कप्रे लाया था उस दिन दुआ मांगी थी कि ऐ खुदा वो दिन जरूर लाना जब मुझे यहां दुबारा कप्रे में लाने पड़े चलता हूं कहां चले चाचा जान मस्जद खुदा का शुक्रिया अदा करने और चाचा जाने खुशकवरी और भी है सुनिये तो आशा की बड़ी बहन से अश्यक भाहिया की शादी होने वाली है कम सब्सक्राइब पांच दर्स लाग रुपए पे तो आध साफ कर रिलेंगे लाव और ज शंकर वो कोई खेला मकॉडा नहीं था जो सिक्तों के बोच के नीचे दब जाते हैं और नहीं तुम्हारी मा ने तुम्हें भीक के तुक्ड़े खिलाए हैं जो तुम दूसरों की दौरत हत्यामें जैसी गंदी बात सोचते लगे शार्दा बेहन लगता है तुमने इने शंकर भई और अपने बारे में सब्च नहीं बताया इने बता दो बेहन पीछे का इतिहास इसलिए तो पढ़ा जाता है तकि आगे के लिए हम अपनी सोच को सुधा सकें ठीक कर सकें बता दो बेहन बता दो इने पिता जी बहुत आमीर आदमी थे ना उनकी इकलोती लड़की थी जब हमने शादी करने की सोची तो मेरे पिता जी ने एक शर्त रख थी कि तुम्हारे डाइडी उनके साथ ही रहे अगर वो मान जाते तो वो मेरे पिता जी की सारी जायदात के मालिक हो जाते हर गरीब आदमी करोर पती की बेती से शादी करने का सपना देखता है और यह मुझे बिलकुल पसंद नहीं हाँ, अगर तुम इस घर में हमेशा के लिए रहना पसंद करो तो मुझे इस शादी से कोई अतराज नहीं इसका मतलब मुझे घर जमाई बनना पड़ेगा करोर पती का घर जमाई बनना भी शान की बात है शारदा, मैं बाहर तुमारे इंतजार कर रहा हूँ, जल्दी आना शारदा, यह अपनी किसमत पे लेकी गरीबी का इंतकाम तुम से लेना चाहता है यह तुमारा पती बनने के लायक नहीं है मैं अपने घर जा रहे हूँ, पिता जी मुझे आशरवाद दीचे तुम लोग ऐसे खुद्दार बाप की आुलाद हो तुम्हें तो अबादत की तरह पाक, साफ और पवित्र होना चाहिए और अपनी तपस्वी मा की सेवा को ही अपना धर्म समझना चाहिए खुदाफिस सेट जी, आपने अशरव को नौक्री देकर हम पे बहुत बड़ा उपकार किया है एक बात क्लियर कर समय लो साइं मैं किसी पर उपकार भी करता, धंदा करता उसने धंदा धंदा वो भी धंदा, केसी बात करें? रिंगार आप, मुंडी नीचे करें और यह लड़ू खावर मुंडी उपकर करके मुँ बन रख वपा के आए कि ब्याज का धंदा है और ब्याज के धंदे में क्या होता है कि जब तो आदमी को पैसा चाहिए होता है तब तो दौना आता है लेकिन जब पैसा लटाने की बारी आती है तो सारी की नानी में मरसी है और दादी में मरसी है पिर आप कोट के चरी के चक्र काटते हैं और सावखील खट मलकी तरह आपका खुण चूसता रखता है तो मेरे दिमाग में एक आईडिया आया कि घर का वखील रखो तो अशोक बेटा जो है वो कोट कजड़ी का लफ़ा संभाड़ेगा और मैं बढ़े आराम से घर में बैठ कर बहुत क्या करूँ पैसे गिनेंगे और क्या करेंगा हमका रहा है कि एक बाप आराम से पैसे कैसे जिन सकता है जबके उसके घर में दो दो जबान बेटिया पाइथी हो तुमने धीका चंचरदास मैंड जी अपने अशोग के लिए मेरी बेती रीटा का क्लियर कर दिश्टा मंजूर कर दिए पीता जी रीटा आ गई अरे आ गई तो मैं क्या ख़़ू अरे अच्छी बात करता है तो जोट से बोल उच चालाज में हमारी रीटा भी ये पास है सुन लिया गुड़ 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 ये और अशोग एक दूसरे को चाहते हैं तो शुबकारे में देरी का है कि अरे रीटा अपने होने वाली सास के पाव पकड़ गिर गया रिष्टा बहुत अच्छा रहेगा ठीक है सेच्छी मैंने तो सपने में भी नहीं सोचा था कि मेरे बेटी का रिष्टा इतने बड़े घर में बनेगा लेकिन एक बात है सेच्छी क्या बात है अगर अगर अशोग इस घर का दामाद बना तो वह यहां नौकरी नहीं करेग तो मेरा भी आख़ी फैसरा सुन ली दिये अरे मुझे नौकर तो बहुत मिल जाएंगे मगर ऐसा फूल सा डामाद कहां मिलेगा अगर अगर इनके पैर चुर अगर अगर रहे है उसे आशिरवाद दीजियो और लड़ू खिलाईगे अड़े पागर होगे आखली के लड़ करनी हुई थी तो मेरे ससुनने को चने भी नहीं खिलाए थे और आप मैं इसको लड़ू खिला रहा हूं तेरे को लड़ू पसंद नहीं है बेटा पसंदे डेड़ी अहे पसंद है मेरे को भी पसंद है आधा खाव ड्र बचला पसंद है मेरे कुषे है मेरे का तेरी थी धर गङऴ है करनी है मेरे भैया की साली, बड़ी ही नखरे वाली, साली तो होती है आधी घर वाली मेरे भया की काली, बड़ी ही नत्रे वाली, काली तो होती है आधी घर वाली हाई लोटी, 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 हाईजी! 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 हपपणा में एक शहर है प्यारा जिसका नाम हैत स्च lados के घतना भेड़य वह ओ lep पड़जा भेड़ते है तश् TWO गठना पलहारी का गडा उठाए हरपन हारे तकष़ाँ उचाएं पीछे मारे घुतना मशक्ल मेरा पतना हालबि, हालबि, हालबि मेरे भया के तालिक बड़ी नखरे वाली सालिप तो होती है आधी घर वाली मेरी भी दीका देवर देखो तो इस पे देवर दिखता है सुने जैसा भी तल का देवर बड़ी आधी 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 आधार ऑग्नुक्त देवर बड़ी लड़ाई जीच के आया पटिया लेका भोजी एक कुड़ी के पीछे पड़ गया था वो बड़ा मन मोजी हो बड़ी लड़ाई जीच के आया पटिया लेका भोजी एक कुड़ी के पीछे पड़ गया था वो बड़ा मन मोजी गकलには बिम्पित्र सुष्व करेगी जा भीतिर देखब उबर रहें घर एक मॉहने जारा मुली में बाहर 전ुना जारा मुली में बाहर आएब ली आएब ली आएब ली आएब ली गाव में इक गाव है क्यारा नाम है जिसका मारी वारी में दो कुरिया रहती थी एक गोरी इक काली अज गाव में इक गाव है क्यारा नाम है जिसका मारी वारी में दो कुरिया रहती थी एक गोरी इक काली गोरी को तो ब्याहके ले गे, काली रहेंगे कौरी तुझे फुद ले जाएंगे, जिनको लगेगी प्यारी मेरे भाईया की साली, बड़ी ही नखरे वाली, साली तो होती है आधी घर वाली मेरी बीदी का देवर, देखो तो इसके देवर, दिखता है सोले जैसा फीसल का देवर अज़ी गंगाराम देख, जब मने 1943 में दांस किया था, तो ऐसे किया था, अरे तू ऐसे कर था, और दूसरी बार जब नमस्ते बहेंगी भगवान की कृपा से सारा काम अच्छी तरह हो गया, अब आप आशिरवाद देकर इन्हें यहां से विदा कर दीजी मैन जी, मैन को ने, आप लोगों को यहां से खुशी से विदा कर सकता हूँ क्या मितलब? मतलब क्लियर कर साफ है, अशोक, अपने राजी खुशी मान गया है कि वो इस धर पे घर जवाई बनकर रहेगा नहीं, यह नहीं हो सकता अरे, ऐसे घुड़ घुड़ कर क्या देखना है? मैन जी, हो सकता है इने खुमेर पास एगरिमंट है इसमें अशोक का दस्त कत्मी है और मैं लालवानी कोई कच्चा कामनी करता होता अशोक, इससे फर्द क्या पढ़ता है मान? मैं चाहिए यहां रहूं, चाहिए वहां रहूंगा तो तुभा दे चाहिए चरा बदलने से रिष्टा खत्म तो नहीं हो जाता तो मुझे रिष्टी की बात बताएगा तो? तुझे तो एक खंपा हुआ है जिंदगे में पहली बार एक रिष्टा बनाए हुए और तो उसे रिष्टी की बात समझाना चाहता है कि एक मा है तो रिष्टी बनाती है तो रिष्टों को जनम देती है तो क्याब चल घर यहां से वैसे भी घर जवाई बनकर है किसी को शोभा नहीं देता यह सब पुरानी आदर शेमा मैं यह ऐसा कर चुक हूँ कि अब मैं यही रहूँगा अगर तेरे मन में यही था तो पहले कह देना चाहिए था कि तो ससुराल में बस जाना चाहता है मैं तेरे हाथ पाव में मेहंदी रचाकर तुझे दुलन की तरह सजा देती बेशरब तुने इतना भी नहीं सोचा कि तु किस बाप के उलाद है उसे भी ऐसा ही कहा गया था लेकिन नुनों ने करोड़ उनकी दौलत कटोकर मार दी और एक तू है अगर बेटी भिकाव हो जाए तो मा सूचती है कि उसे जनम देने से पहले वो बांच क्यों नहीं हो गए अशुक भाईया चलो घर चलते हैं वरना लोग क्या कही है बारात निकली थी बहु लाने और बेटा गवाना कर लोटी सब लोग हमारी हस्य उडाएंगे तो बढ़ाने बहाती मजह किसी की कोई परवा नहीं और तुम भी आतक हो हम लोगों के बीचे बोले कि तुह है कोई गर्वत नहीं अपनी आपात पर रहना चीखो अंगे अशुक यह मत्भूल ही तेरा भाई है वो भाई किसे महिनत करके तुझे रोटीया खिलाई है यह सब कहने से कोई पाइदा नहीं है मां जो आदमी दूद को भूल सकता है उसे रोटी कैसे याद रह सकती है देख रही हो ना मां यह छोटा सा आदमी मुझ पर अहसान जाता रहा है अगर पिताजी ने नाना जी का कहा मान लिया होता तो आज हम भी करोड़ पती होते हैं फिर सब कुछ होता हमारे पास मैंग बैलेंस, गाड़िया, बंगले, सब कुछ फिर मैं पैसे-पैसे के लिए तरफना नहीं पड़ता और नहीं इसका अहसान लेना पड़ता और जिन पिताजी को तुम महान और खुद्दार समस्ती हो मेरे नजर में वो सबसे बड़े बेवकूफ थे आइशोक जिस तरह आप अपने पती की बेज़ेती नहीं सेहन कर सकती इसी तरह मैं भी अपने पती का अपमान बरदाश्ट नहीं कर सकती भाबी मा का हाथ छोड़ दो मैं कह रहा हूं मा का हाथ छोड़ दो भाबी आज तुम इस घर की भव बन चुकी हो इसलिए सब कह रहा हूं वरना अनर्थ हो जाएगा यह क्या मा तुने फिर से सिलाई शुरू कर दी मैं सारा बुष्टों अकेले पर नहीं डालना चाहती बेटे पताने विनोत को कब नौकरी अगेगी नौकरी तो आज भी मिल सकती थी मा बहुत अच्छी नौकरी चार हजार रुपया महिने की तनख्वा चार हजार रुपया अच्छी नौकरी बार बार नहीं मिलती मा सोचो चार हजार रुपय तन खाँ अरे बेटे लेकिन पतान हजार रुपय लाएंगे कहां से यह लो भीया भीया इन्हें बेचकर तुम पचास हजार रुपय जमा कर दो शीला यह गहने तो तुम्हारे शादी के लिए है मा एक बहन के लिए सबसे अच्छा गहना तो राखी है राखी की लाज बचे बस ऐसे गहने तो बाब में बन जाएंगे अरे पगली राखी की लाज बचानी की जिम्मेदारी भाईयों की होती है ये गहने बजार में नहीं बिखेंगे और विनोध भाया कल सुबह तक तुम्हें पैसे मिल जाएंगे मैं पचास हजार सुजादा नहीं दूगा लेकिन पहले तो आप सत्तर हजार रुपे देने के लिए तैयर थे और आज आप सिर्फ पचास हजार दे रहें भाया पहले मेरी ज़रुत थे तुम्हें सत्तर हजार दे रहा था अब तेरी ज़रुते तो पचास हजार रुपे दूगा और मुझे मालू है कि तू मान भी जाएगा क्योंकि कल सुबह तक किसी भी हालत में तुझे पचास आजार रुपे चाहिए और बाजार से तेरे को पचास आजार रुपे कोई नहीं देने वाला हाँ आप गैरेज की नहीं मेरी मजबूरी की कीमत लगा रहे हैं ठीक है मुझे यह सौदा मंजूर है नहीं अमर अमर तुम यह गैरेज मत पेछो चलो मेरे डाडी के पास मैं उनसे कहूंगी कि यह गैरेज गिर्वी रखकर तुम्हें पचास आजार रुपे दे नहीं आशा यह गैरेज मेरे नेक मंदर की तरह है और मैं यहां काम पूचा की तरह करता रहा हूँ मंदर के रखवाले तो बदलते रहते हैं लेकिन मंदर कभी गिर्वी नहीं रखा जाता लेकिन अमर देखो आशा इनको मैंने अपनी मजबूरी बता दी तो इन्होंने कीमत गिरा दी तुम्हारे डाडी का अगर मैं ऐसान लोंगा तो वो मुझे अपनी नजरों से गरा देंगे लेकिन अमर कम से कम इतना तो सोचो क्या अगर ये गैरेज नहीं रहेगा तो क्या बचेगा तुम्हारे पास आशा अरे तुम जो हूँ मेरे साथ हम फिर से एक नया गैरेज बनाएंगे नहीं मैं तुम्हारा गराज में ही पिकने दूगी जो सारे पैसे लोटा दो मगर मा ये भाई साथ की चार हजार की नौकरी का सवाल है नौकरी बाद में भी मिल जाएगी नहीं मिलेगी मा इतनी अच्छी नौकरी बार बाद नहीं मिलती ग्यारेज तो फिर भी दुबारा खरीडा जा सकता है दुबारा कहां से लाएगा पैसे मैं किसी दूसरे ग्यारेज में इतना काम करूँगा कि घर का गुजारा अच्छी तरह हो जाएगा और भाई साथ की पूरी तंखा भी बच जाएगी साल में हम दो कम पचास अज़र रुपई बचा ही लेंगे मा अमर ठीक कह रहा है मा फिरा मामर को दुबारा गयराज खरीद वा देंगे मा मेरा परसीना ही तो मेरे भाई के काम आ रहा है और उसमें भी तुम्हें रोक रहे हो जबकि मेरी तो ये इच्छा है कि मेरे खून की हर एक बून इनके कामा जाए नेकिन ना, तुम्हें मेरी कसम मुझे आशिरवात हो ये लो भईया अजया है एक रास्ता है कौन सा रास्ता हमारे लिए काम करो क्या काम है बहुत हित काम है चरस, कांजा, प्राउन शुगर सप्लाइ करना लेकिन मैंने पहले तो कभी ये काम किया नहीं है अब कर लो हम सिखा देंगे हजारों कमा हो गए उसमें से चार हजार घर दे देना क्यों ठीक है न क्या सोच रहे हैं जी मुझे मुझे मंचूर है वेरे गॉड आओ मेरे साथ कहिए हुजूर आईए अबद्ला से भाई हमारी गारी ठीक हो गई जी आभी के गारी का काम हो रहा है और शाम तक आपको गारी मिल जाएगी देखिए शाम तक मिल भी जाएगी है यूँई कह रहे हैं चलिए मेकानिक से पूछ लेते हैं चलिए आईए क्यों भाई अमर शाम तक इनके गारी मिल जाएगी ना बस सब थोड़ी देर में हो जाएगी है अमर बर्खुरदार तुम यहां तुम्हारा तो भाई अपना गेराज हुआ करता था बस एक के बाद एक मुसीबत आ पड़ी इसलिए क्यारिश बेचना पड़ा अब मैं इनक अच्छा मेकानिक मिला है और उसे तुम दुबाई बेजना चाहते हो अरे देखो तो सही सुवा से इसने तील गारिया स्ट कर दी यहां मैं इसका होन और इसका फंजानता हूं इसलिए तुसको दुबाई बेजने के लिए क्लिए नहीं सब मुझे धन दौलत नहीं अपना परिवार प्यारा है अपने माँ भाई बेन को छोड़कर मैं कहीं नहीं जाना चाहता देखो अमर चलिए आपको चाहे पिलाते बच देखे शेकर मिया शर्त यह है कि चाहे पिएंगे तो उसको बाद पान भी खाएंगे अरे पान के साथ तंबासों भी पिलाते है तो सही को पिलोटा दे मेरे बीते हुए दिन पर मड़े अरे जी तो डॉक्टर लगता है इसको क्या हुआ इससतर अले बेटा गंगारा अंक लाईदर तो आ यहां इदर तो आ बेटा जी पिताजी आड़े गंगारा आप इस डॉक्टर काय को आय को आया है वो शोभा को उल्टिया कि अधिया आरे मुझे तो दाल में कुछ काला ना जलाता है कई उसके पेट में मुझे मुझे कंगाल बनाने का नुसका तो नहीं बनड़ा अरे कैसी बात है कपर सेट जी खोटे ने तो नशकाट जी थी क्लियर कट चंचड़दा था कि तुने मेरा डायलॉक बोला तो तेरी कमाने के शी थे वागार में से पांच रुपे क्लियर कट चंच पर लुगा है कि अधियो आप दादा बनने वाले अरे मैं चूटा-वुटा सेट ही बहुत हूं मुझे गली का दादा बदा नहीं बनना डाक्टर सूब आपका बेटा बाप बनने वाला तो जी बच्चे का देख रहा है मेरा बेटा मरने से पहले मुझे बदाई दे रहा है मैं तो लगता मर जाओंगा मर जी मैं तो यह क्या हुआ चंचल्दास लगता सेज जी का राम नम सक्थ हो गया यह तो बड़ी मुशिबत की बात हो गई इनके क्रिया करम पर खर्चा करना पड़ेगा है अरे चंचल्दास चड़ मुझे दिखाई है अरे चंचल्दास जी इस साबुन के 40 रुपे और फिनायल के 30 रुपे काय को लिखे हैं सारे इसमें अरे शेज जी हम का रहा है यह दुकान हमारे बाप लगते हैं जो मुझतमे देंगे अरे घदे यह जो दड़वाजे पडाते हैं कि हमारा साबुन ले लो जी हमारा फनायल ले लो जी उनसे नि ले सकता था उनको कई दीता कि बापर के आपको बताएंगे पैसे बज जाते यह चारीस और तीस हो गए 90 रुपे यह मैं तेरी तंखा से काट लूँगा पैर दबाओ पैर दबाओ यहां किया लिखा है ब्लाउसे कुर्टे पजामे तिक लिए इतने सारे कपड़े देने की क्या जरूरत थी बिना इस त्री के कपड़े में क्या बात है तब यह तो ठीक है मैं केस हार गया पिर से केस हार गया उड़े पाजलाग का नुक्सान कर दिया देखा देखा जच जदाज गंगा रामका बेटा पेट के अंदर है लेकिन महल बाहर जाना चालू हो गया अँगया आप मेरे बेटे को मन्हूस अर्गिज नहीं कह सकते हैं अगर तेरे बेटे राहून ने तेरा साथ दे भी दिया तो उसे कोई फाइदा नहीं होने पारा इसलिए कि अपने घर में एशनी बैठा हुआ है अपना जमाई बाबू जो आज फिर से केस हार करा आ गया है मैं अरे तेरी कौषिज का मैं क्या करणूँ आ पाप बढ़ा हूं बाते करें आपने Յंपकूर में खुर्त बोल रहा हूं औह भी सुन्लो गैंज शाब उर्फ शनी महाराशश है और आप दी डोटिय का बाऊं टोर चुके अब में मुखती दीडियोजी से और आ अरे जिसे अपमान का डर होता है वो घर जमाई नहीं बढ़ता है, अई-ई-ई, अको लगर करिया है, लेकिन आपके लिए भी तुमेने इंपर्जोर डाला था, ख्यादी के बाद जब बेटी बहु बन जाए, उसे मैक्के वालों का नहीं, ससुराल वालों का ख्यार रखना च उनका अपमान किया, मुझे मैं तो अब इतनी हीमत नहीं कि उनसे मज़र भी मिला सको, मा का दिल बहुत विशाल है, तुम उनसे माफी माफ कर देंगी, नहीं, मैं तो इस लाइक ही नहीं रहा कि उनसे माफी भी मांग सको, चलो रिटा, ऐसे ही कुछ सामान तो लेने, नहीं यहां से अब और कुछ ने लेना, मेरे साथ चलना है तो वैसे ही चलो जैसी हो, दीदी, तुमने पहले ही बहुत देर करती है, अब और देर मत करो, प्लीज, हाँ, अब और देर नहीं करनी चाहिए, तुमने मुझे पहले भी समझाय था, अगर तुम्हारी बात मैंने मान ल चलिए, चलिए, अगर आपके कोई मांग है, तो आभी बता दीजी, यह तो शादी का पविक्त्र बंधन है, कोई सौधा नहीं, जिसकी कीमत लगाई जाए, देखा शंती, शार्दा जी कितनी महान है, वरना चार हजार रुपया महना कमाने वाले बेटे के लिए, तो लाको की दिमान होती है, उपर से टीवी, वी सियार और वो भी कलर में, मास कीजिए, आप में से विनूद किसका नम है, विनूद, हाँ, यह है विनूद, क्यों, बेहन जी हमारे पास इस मकान का सच वरंट है, जाओ तुम लोग तलाशिलो, हाँ तो मिस्सर विनूद, वो मल कहा है कौन सा माल? मैंने कहा ना, मुझे कुछ नहीं मालूब, मुझे तो यह भी नहीं मालूब, यह सब यहां कैसे आ गया? ठीक है, तुम्हें हमारे साथ पोली स्टेशन चला रहा है लोग ठीक कहते हैं, मुफ्त का सौधा ज्यादा महेंगा पड़ता है, अच्छा हो आच लिए तो भी सामने आवे, चलो हम चलते हैं ठीक है, ठीक है, मुझे रिनूद नहीं, मैं हूँ इंस्पेक्टर साब, यह हाशिश मैने घर में रखी थी यह तो क्या कह रहा है, ठीक है रहा हूँ मा, तुम कौन हो, मेरा नाम आम है, मैं इनका छोटा भाई हूँ, पहले मेरा ग्यारिस था, चिप्टिक गया, तो मैंने यह धंदा शुरू कर दिया, लेकिन सेट सुलेमान ने तुम्हारा नहीं, विनूद का नाम दिया था, पुल विनूद भाईया की जिन्दगी पर बात हो जाते हैं, और इस खांदान का नाम हमेशा के लिए बदनाम हो जाता, चलिया, नहीं, अमर ऐसे नहीं कर सकता, अमर ऐसे नहीं कर सकता, मैंने आपके विश्वास को ठेस पहुचाई है मा, हो सके तो मुझे माफ कर दिना, पेटे, शांती, अब हम यहां से नहीं जाएंगे, अरे हमें जिससे रिष्टा करना वो ठीक है न, अगर उसका भाई खराब निकला तो हमें उससे क्या मतलब, वो तो हमारा भाई भी नहीं है, पिता जी उसे कहीं से उठाला है थे, हमें का मलूम कि वो ऐसा निकलेगा, अच्छा, तो वो तुम्हारा भाई नहीं, ये दो और अच्छा हुआ, समझ लो, सड़क का कुत्ता था, घर में आकर भी पतल चाटने के आदत नहीं बूला, ये अच्छा हुआ कि घर से कच्रा बाहर निकल गया, अच्छा, शारदा देवी, आप बारात लेकर कब आएंगी, अब इस समझ गया, मा, मैं जानता हूँ, तुम्हें अमर की वज़े से बना दुख पहुंचा है, शीला, तुम ज़रा मा को समझ ला, मैं अभी आया, विनोध, यहां आओ मेरे पास, जी मा, तुम स्मगलिंग करते हो या नहीं, मा, मैंने कहा ना, मैं कुछ नहीं करता, जो कुछ भी किया हो, समर ने किया है, तुम स्मगलिंग करते हो या नहीं, मैंने कहा रहा है नहीं, आपको तुम मेरे इतका भरोसा ही है, भरोसा उस पर जिससे सडक से उठाग धर, घर में लाए थे, ठीकी तो को उन लोगों ने सडक का कुटता, हाँ, हाँ, खामोश मैं आपकी कसम खा भी लूँ, अब मुझे आपके उपर विश्वास नहीं रहा कि आपको मेरी बात सच लगेगी, इसलिए मैं आपकी कसम नहीं खाऊंगा हाँ, जिस बेटे का मा पर से विश्वास उचाए, जिस बेटे के सामदी मा की इतनी भी इज़त में रह जाए, कि वो उसकी कसम नखा सके ऐसे बेटे के बारे में यही सोच लेना चाहिए, कि उसने मा का पिया हुआ सारा दूद उगल दिया ठीके विनोद, तुने अपना फैसला सुना दिया, अब मेरा भी फैसला सुन ले, जब तक तु अपने जर्म का इकरार नहीं करता, अपने आपको पुलीस के हवाले नहीं कर देता, तब तक इस घर में तेरे लिए कोई जगा नहीं सब्जे, ठीके, ठीके, मैं भी इस घर मे नहीं रहना चाहता, कभी लटकर वापस नहीं आओंगा मैं, बाईया, रोक जो बाईया, शिला किला है तो मुझे, कभी रहा हूँगा मैं, जोड़ के भज़ाए, बाईया, आज बिनोद भाईया बिन चले गए, मा, मा, आज शोक बाईया तुक चले गे थे, आज विनोद मा, मैं तो सिर्फ चाहती थी, कि खुद साफ हो जाए, मुझे क्या मालूप था, कि खुद पानी हो जाएगा, मा नहीं आई, वो तुम से बहुत नाराज है, वो यहां कभी आएंगे भी नहीं, मा को देखने का बहुत चीज़ चाहता है, लेकिन क्या करो, अपने पाप का प कैसा पाप, कैसा पाप, बोलो, जवाब दो, देख अमर, ये बात सबको मालूम हो गई है, कि तुम यहां पाप का नहीं, उन्हीं क्या प्रास्चित करने आया हो, हाँ भीया, विनोट भीया के जून पर परदा डाल कर तुम यह अच्छा नहीं किया, नहीं नहीं यह जूट अमर, चिलाने से जूट का काला रंग, सच्चाई की सफेदी में नहीं बदल जाता, मुझरिम विनोट भीया है, अगर पोलिस उन्हें सजा दे देती, तो शायद उनके पापों का प्रास्चित भी हो जाता, और वो सुधर भी जाते, लेकिन तुमने उन्हें बचा कर, उनक और जिन करने का माखा दिया है, अमर, तुमने कोई खुर्बानी नहीं दी, बलके विनोट भीया से दुश्मन ही की है, सर, आपका अंदादा सही था, अमर को स्मगलर्स के बारे में कुछ भी नहीं मालूम, वो खुद मीं स्मगलर्स नहीं है, दरहसल उसने अपने भाई, व कुल करने, यस सर, फाइल नमबर पांच अंदर बेज़ दो, ओकर सर, बॉर्ण, देखे, अमर के खराब बहुत सक्त जुर्म आइद है, फिर भी हम उसे जमानत पर छोड़ रहे हैं, लेकिन जमानत की रकम बीस हजार रुपे होगी, और वो भी नकद, तैंक यू सर, तैंक मैं अभी रुपे एगर हाजिर होती हूँ, आप कैसी बाते करते हैं डाइडी, इतने कवरपती होने के बाउजित भी, आप अपनी बेटी को ए भले काम के लिए बीस हजार रुपे नहीं दे सकते, हाँ छाती ठोक के कहता हूँ, बीस हजार नहीं दे सकता, लेकिन हम का रहे अगर वो बीस हजार की जमानफ लेकर गायब हो गया, तो मेरे तो गए ना बीस हजार रुपया, और अगर गायब नहीं हुआ, तो दूर से शादी कर लेगी, और मेरी बेटी एक कंगाल की हो जाएगी, नहीं दे सकता जी बीस हजार रुपया ठीक है रेडी, मत दिजे, आज मुझे बालूम पढ़ा कि इस घर मेरी क्या खीमत है, आपका प्रेटी नहीं, दो लोग प्यारी है आरे हम का रहा हैं सहाद जी, उसे जाकर मना लीजिए, कहीं गुस्ते में हो कुछ करना बाइट रहा है अरे क्या गदोंगे ऐसी बातें करता है चंचरदास, ये सोटावाटर की बोतर की जाग है, खुद ही अपने बिस्तर पर लेटकर दो आशु भाएगी, अपने अब तब ये थर्की हो जाएगी नहीं तो डॉक्तर को बोलाना पड़ेगा, पचास रुपे का फटका पड़ेगा, और वाजान तो इस तरह के नाटक रोज होते हैं याँपे पिता जी, मुझे सिर्फ एक बाद बताईए, अगर ये आपका धन आपके बच्चों की काम नहीं आया, तो फिर ये धन किस काम का? पिता जी, जब आप अपनी खोटी चवणी का खायल रख सकते हैं, तो अपने बच्चों का खायल रखने में आपको कोई कठीनाई मैसस नहीं होनी चाहिए है न? अरे गंगू, बहु के सुड में सुड में लाने की आदत भूल जा, वरना मैं तुझको जाइदाच से बेदखल कर दूँगा और तू अनात हो जाएगा अरे सजी अनात? अरे मेरा मतलब है कि बेसहारा हो जाएगा बेसहारा हो जाएगा यूँ अपने घर की तरफ क्या दिख रही हो? राम, आखिर कब तक हम यूचुप-चुप के मिलते रहेंगे? मेरी माँ को अगर इस बात का पता चला, तो मुझे घर से बाहर निकलने भी ने देंगी तुम अपने माँ से बात क्यों ने करते? बस कुछ दिन और ठेर जाओ शीला, तुम नहीं जानती, मेरी माँ किसी हिटलर से कम नहीं है इसलिए उनका मूर देखकर बात करनी होगी, वरना बात बिगर जाएगी मुझे भी इससे बात करा है राम, कि बात बिगर जाएगी? नहीं, नहीं, बस कुछ दिन और फिर मैं तुम्हें ब्याह कर यहां से ले जाएगा I promise, okay? अब तुम जाओ, बहुत देर हो जाएगी इतनी राजगाए कहां थी तु, होटल में, न्यूयक की पाटी थी, वो तो बारा बज़े खत्म हो जाती है, अभी चार बज रही है अफो मा, मैं अपने फ्रेंच के साथ डांस कर रही थी शीला, इतनी आजादी अच्छे नहीं, देखो मा, अब मैं कोई दूद्पीती बच्ची नहीं हूँ, जो अपना भला बुडा नहीं सोच सकूँ और अगर घर की चार बीवारी में कैट करके रखना चाहती थी, तो कॉलिज में डालकर पढ़ा रिखाया क्यों यूही अन्पड़ और कवार बनाके रखती और फिर किसे लल्लू पंजो के पल्लू बानकर घर से विदा कर देती शीला, तू ओश में तो है, देखो मा, बात तो साफ है, मैं कोई मशीन का पईया तो नहीं हूँ, जो हरपल तुमारे इशार पे नाशती रहू और अगर फिर भी तुमने मुझे इस घर में कैट करना चाहा, तो मैं इस घर कोई छोड़ दूँ शीला, चाय रखी है, पी लेना मा, मैं इस घर को छोड़कर हमेशा के लिए जा रही हूँ, मुझे ढूलने की कोशिश ने करना, इसलिए कि अगर मिल भी गए तो वापस ने आओगी देख रहे हो ना, बेटी भी छोड़कर चली गए, एक-एक करके सब भी चले गए बोलो, क्या दोशे मेरा, तुम तस्वीर से बाहर क्यों नहीं आते, मैं बिलकुल अकेली ओके हूँ माजी तुम्हारा अचानत कैसे आना हुआ? माजी, मैं अपने पिताजी का घर हमेशे के लिए छोड़कर आपके शरण में आई हूँ नहीं, ऐसा न कर बेटी, ऐसा न कर आप पर बोज बन जाओंगी, इसलिए आप ऐसा कह रही है? बोज से डरने की बात एक मा से मत कर मा तो बोज को अपने अंग में छिपा कर जीना जानती है तो फिर आप मुझे क्यों मना कर रही है? मैं नहीं चाहती, कि जिस आग में मैं चल रही हूँ उसमें तुम्हारे पिताजी भी चले ये देखो, आज शीला पी खर छोड़ कर चली गई एक बेटी, मा का सारा छोड़ कर चली गई तो दूसरी बेटी, मा का सारा मांग दे चली आई पाजी, अगर आप मुझे स्विकार नहीं करेंगी तो मैं नहीं चाहती हूँ कि मैं कहा जाओंगी, लेकिन इस घर के सिवार मेरा कोई सारा नहीं है देखा, तुम तो तस्वीर से नहीं निकले लेकिन चान अंधेरे से निकलाया यह हमारी बहु, हमारी बेटी अरे आशा कहा मर गई तू आशा आदतें खड़ाब हो गई हैं इस सब की आदतें आशा तुम कीदर गई अरे आशा तू कीदर है सब एक एक करके चले जाएंगे पिताजी और आप अकेले रहे जाएंगे और आपका यह बंगला है ना बंगला असा खेलता बंगला एक भूत बंगला बन जाएगा और आपके हालत उस चमगादर जैसे होगी जो अकेना दिवारों पर सर तक्रा तक्रा कर जीता रहता है देख लेना पिताजी ऐसी हालत मेरी नहीं होगी तुम सब की होगी देख लेंगे गरीबी की दिवारों से तक्रा कर एक दिन सब मेरे पास लोट कर आओगे और यह अशोख है ना मेरे लिए ना सही मगर मेरी दौलत के लिए ज़रूर आएगा देख लेना इधर जख मारेगा अच्छा अगर आज शान तक नहीं आई तो देखना क्या तमाशा खाणा करता हूँ फारा इस खोपड़ी के कम्प्यूटर में प्लान फिट है साई क्लियर कट फिट है तुम देख लेना चलिए माजी उठिये और खाना खाईए आज मैंने अपने हाथों से आपके लिए खीर बनाई है अरे बेटी खाने पीने के तो तुम्हारे दिन है और तुम्हें मेरे दिए खीर बनाई मैं आपकी एक भी नहीं सुनने वाली चलिए उठिये दिन रात काम करते रहती है उठिये पहले पेट पूझा उसके बाद काम दूझा तब तक मैं आपके लिए कटिंग करती हूँ खाएंगी आपके लिए खिलाओं देखो वडी खुद मालकीन बनकर खाना खा रही है और मेरे बेटी को नौकरानी बनाकर काम कर रही है आपने अपने आपको तो देख लिया जो मैं कहता था वही हो रहा है जादी आप पॉलिस लेकर रहा है क्यों आए है अड़े अपनी बेटी को घड़ वापस ले जाने के लिए मैं पॉलिस को क्या आर्मी को मिले करा सकता हूँ देखे जन्रल साब मेरा मतलब है इंस्पेक्टर साब ये औरत अपने स्मगलर बेटे से मेरी बेटी की शाधी करवा के मेरे करोडों की दाजाज करे और कट हरप करना चाहती है जाड़ी इंस्पेक्टर साब आप इस औरत को फॉरम गिरुफतार कर लीजिए और मेरी बेटी को मेरे घड़ पोचा दीजिए इंस्पेक्टर साब मैं बालिक हूँ पड़ी लिखी हूँ अपना भला बुरा अच्छी तरह जानती हूँ और मैं यहां अपनी मर्जि से आई हूँ दुनिया का कोई भी खानून मुझे यहां से जबर्दस्ती नहीं लो जा सकता यह बिल्कुल ठीक हरी है अरे इसने अपने आपको बालिक कहा और आपने मान लिया अगर कोई असने बालिक है तो क्या सोने चांदी के धेर से उठकर वो कीचोने बैठ दाएगा सोने चांदी के धेर से बड़ा कीचो और कोई नहीं जो इंसान उसमें एक बार दूट जाता है तो उसकी आत्मा तक मिली हो जाती है आप ही बताई इंस्पेक्टर सहाब एक बालिक लड़की को अपना पती चुनने का अधिकार है या नहीं पिरकुल है अरे कैसे इंस्पेक्टरों याद है अर्चीर में हाँ कर देते हो देखो सेड़ जी आपने तो कहा ता आशा नाबालिक है और उसे जबरस्ती भगाकर यहां लाया गया है सब बातें गलत हैं इसलिए मैं आपके लिए कुछ नहीं कर सकता अगर हाँ अगर आपने इनके खिलाफ कोई गड़बर करने के कोशिश की तो आपके उपर केस भी हो सकता है कुछ बढ़? हाँ आपर तुम इतना याद रखना मैं आइस्कीन कितना पेगड़ यावारा नहीं अपनी सारी ज़्यादा तरस में कर दूँगा अगर तुमको आदी खोटी चोन यह थनी एक पैसा ने दूँगा जदी मुझे सर्फ आपका आशिरवाद चाहिए अरे जा फोकर मैं मैंने किसी को श्राप ने दिया तो आशिरवाद चाहिए दूँगा चलियाओ छोड छोड पकड़ मत देखा देखा है तरी वाल्या से इस्पेक्टर मेरा पकड़ रहा हाथ अरे अरे तुम मुझे याद रखना अरे तुम ने जिन्द की मेरा साथ छोड़ दिया तो जिन्द की भर गरीबी और बुखमरी तरी टांग खिशते रहेगी तु अभागी हो जाएगी परबाद भुलाएगी कंगाल भुलाएगी तरे पाद कुस ने रहेगा और तु चिलाती रहेगी बाप्टू, बाप्टू मुझे बजाए बाप्टू मुझे बजाए अबलूदर्, मुझे मामर को लाओ उसके जमने नहीं दो गए ओके साथ उस दिल मेरे सरपर दूलत का भूत सा वार्थामर उसी की वज़े से मैंने मागा भी अपमान किया और तुम्हारा भी मुझे बाफ करते हैं अरे ये क्या कर रहे हैं आप मुझे से बड़े हैं भाई साथ आप से मुझे कोई शिकायत नहीं लेकिन वैसे आपको मेरी जमानत नहीं देनी चाहिए थी माको मालूम होगा तो वो बहुत नाराज होगी तुम्हा जमानत मैंने नहीं दिये अगर इंसान के काम नहीं आएगा तो फिर कौन आएगा और मैंने किया भी क्या है बेकार पड़े नोटोंगो अगर हवा नहीं लगाता तो दीमक खा जाती हूं नोटोंगो मैं पिताजी के रुपे लेके अशोग बाबू के आफिस गया और उन्हें यहां ले आया रुपे जमा कर दिये हाँ जब केस खतम होगा तो रुपे वापस मिल जाएंगे बाई साथ के आफिस Wisconsin क्यों आपने कुई अलग ओफिस बनाया है क्या हम अमर अब ना इसराल में है लिए धाना पजयाने का होसला ने जुक्टा वाया ही कि घपराने की कोई मेरे साथ चलिए, मैं सब कछ ठीक कर दूँगा नहीं आमर, पहरे तुम घर जाओ मा तुमने लिए बहुत परिशानी, जाओ ठीक है मा मा ये मा की तरफ से बेटे को जूट बोलने की सजा है मेरे लिए ये सजा आशिरवाद के समान है मा मेरे एक जूट बोलने से अगर किसी का भला होता हो तो एक जूट बोलना पाप नहीं होता मा आशकल मा को भी उप्देश देने लगा है क्यों अपने इस पेटे के गलती को, माफ कर देना मा आशकल मा, ये ये आशा या क्या कर रहे है मा जी जाए और बाकी सब कहा है तेरे जाने के बाद विनोद मुझसे जगर कर चला गया शीला मुझसे नाराज होकर घर छोड़के जाने कहां चली गए आशा ने मुझसे सभाल लिया वरना मैं भी नजाने इस दुनिया में मिलती ये नहीं भगवान के लिए इसी बाते मत करो मा तुम्हारा ये बेटा अब तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाएगा बेटी, मेरी काग्या का पालन करेगा ऐसा क्यों कहती हो मा अपने इस बेटे पर भरोसा नहीं मैं तेरे चर्णों की सौगन खाकर कहता हूँ तुम जो कहोगी उसका मैं जरूर पालन करूँगा तो सुन ये लड़की अपना घर, अपना परिवार सब तु छोड़के यहां मेरे पास रह रही है किसी कुवारी लगी को इस तरह घर में रखना अच्छा नहीं लगता मैं इसे अपने घर की बहु बनाना चाहती हूँ इसलिए तु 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 शादी कर ले वो तो ठीक है मा लेकिन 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 कुछ नहीं, तुने मेरी सौगन खाई है खीक है मा, लेकिन शादी करने में जितना वक्त लगता है उतना वक्त तो दोगी न मुझे, क्यों आशा तुमने अमर की जमानत लेली? हाँ शोभा, पहली बार मैंने कोई पुन्य का काम किया है भगवान इसका फल मुझे और मेरे पिताजी को जरूर देगा पिताजी को क्यो? उनी का तो पैसा मेरा थोड़ा ही है अले सत्यालास हो तेरा मने रुपे ऐसी जगा चुपा कर डखे थे कि किसी की नजर न पड़े लेकिन मेरी नजर पड़ गए थी पिताजी मुझे मालूम था आपने वो पैसे सोफा के अंदर छूपा के रखे थे मैने स्कूल रहर से सोफा खोल के सिर्फ बीस हजार रुपे निकल ले थे जयादा नहीं बीस हजार रुपे निकल लेते हैं अर हम तो कहता तो सेच जी आपका इस कूप पहले से डीला है अरे, shut up you between father and son coming in the constitution of India ये सब इस बहु के पेट में पल रहे बच्चे का ख्षणाप है जिसने मुझे गंगाल करने का कारेक्रम शुरू कर लिया है ये बच्चा ने शैठाल है ये ये आप क्या कह रहे हैं पिता जी गान खोल कर सुन ले बहु अगर इस बच्चे ने अपनी लीला इसी तरह शुरू रखी तो मैं इसके पैदा होने से पहले इसको खदम कर दूआ क्लियर कर सुन रहे हो तो सुन रहा हूं, सुन रहा हूं कावमा और फुल स्टॉप के साथ सुन रहा हूं जिस खर में लोग मेरे बच्चे के खूल के प्यासे हो वहाँ मुझे नहीं रहना अरे जाओ जाओ धमकाती जिसको जाओ शोभा, शोभा सुन तो, शोभा पिता जी जो अपने बेते का नहीं हुआ वो मेरे बेते का क्या होगा आप कुरुकपुर्गी की तरह दावलत के अंडे पर बैटकर उससे सेखते रहो दावलत तो पैदा होगी लेकिन आउलाद नहीं मिलेगी अरे जाओ जाओ बीवी के लिए बाप को जोड़ कर जाता है साथ जोड़ू का गुलाम जो जंचरदाद हाँ जी सेख जी तू साड़ा गुस्से सेख जी सेख जी बोलता है मेरे को सब पता है कि तेरी नजर भी मेरे रुपे पड़ है तू सोचता है कि मैं मर जाओंगा तो मेरे रुपे पड़ कब जा कर लेगा नहीं ऐसा नहीं ओने दूगा मैं तुभी जा पाग जाए आसे बाग पाग सादिस साथ तो नहीं डस्ता आप तो इंसान होकर इंसान को डस्त है अरे आपने तो अपनी आवलाद को नहीं छोड़ा अरे ये घर नहीं है तुम्हारी लालच और हवस की समाधी है या आपर किसी को चैन नहीं मिल सकता अरे आप हमें क्या भगाएंगे हम खुद ही आपको छोड़के चाले जाते हैं अच्छा चिल्ला कड़ गया सा लेकिन पैसा तो बच गया अब इस घर में मैं रहूँगा और मिली लक्ष्णी बेगी लक्ष्णी यह जी इपकास नहीं है सुकर्ष्णी अख़ुद है कर डिशेता बेगी दोड़की किसा गफ्ष्णी उड़ा रहा मैं उसके सामने से गउड़ा लेकिन पाइचाना तक नहीं उसके चलो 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 जेख चलो चलो मुझे आखाने में जो मज़ा है ना वो किसी वाट मुझे विकास अरो मारा बाप आया तू करे तुझे हीरो इसलिए बनाया के तू हाउसफुल शोट खोर कर इस लड़की के साथ गुल शर्रे उड़ाता रहा है कौन इस लो कौन सा अवस्पूल कौन सा गेकर चरस भी के आया गया तू अरे चरस अरा महरा बाप विकास ना तक छोड़ मारा साथ चल अंटेन तक चले लेकिन इंका नाम विकास नहीं है इंका नाम तो गंगाराम है तू ने अपना नाम भी बनाद लिए बहें जी आप इसे जानते जितना मैं जानता हूं इतना जानता है रहता है तू तुझे भी बहुत लगिए ये ले जी आखा आप है विकास प्लाट कौन सा चाल नाम तो प्लाट है तूझे ले बाजी आखा तेरे खरत आप टेरे ये तूनको नामालो हमारे नाता कंपनी के छोगरी मीना के मेरे बच्चे की मा बनने वाली है। मेरे बाद में मुझी मिल। मुझी ये तो बताओ। तो अभी तुम ही बताओ। मैं किसी रात को तुम्हें छोड़के गया हूँ। तो मैं तुम्हारा ही हूँ, इंका ही हो नहीं हूँ। यूही रोती है पगली कहीं की। चल। दारेक्टर सीधर भाई, आसू लवाजी। सीध जी लगता है ये अपने विकास का हमशकल है। क्यों नो विकास की न मिलने तक हम इसे ही अपने हीरो बना रे। अरे वाज। अरे वाज। चानाम है इसका? विकास अरे गंगाराम अब क्या है? महारापण महरवानी कर क्या करना है? हमारे नातक कंपणी का हीरो बन जाए हरो? मैं? हाँ मेरे घर जाओ, मेरा बाप अच्छा एक्टर है वो खुद अच्छा नासता है और दूसरे को भी अच्छा नाचता है जाओ अरे मेरे बाप, तेरा बाप नहीं, तू चाहिए, मेरवानी करनी, देख, रहें भी करने काम करने का 100 रुपे मिलेगा, नहीं चाहिए, 200, नहीं चाहिए बोलाना, 400, अर नहीं चाहिए बोलाना, 500, अब इसे आगया हम नहीं देगा, हाँ, बोल, हाँ, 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 तो दश्यों का पाच जार हो गया, चुबाई धन्दा कोई बुरा नहीं है, यह सब पेट वाले की करामत है, बाराने के पहले उसने चमतकार दिखाना शुरू कर दिया, शुरू कर दिया, ठीक है, मंजूर है, मैं ऐसे एक्टिंग करके बताऊंगा, कि सारे जिंदगी में बह तु भी आजे मार पड़ेगा, बया, अने चलो, दवा की पड़ी तो मुफ्त में मिली, तेकिन दवा लाएगा कोण, अन्चलदाद भी नी आया, अने माने निकाल दिया तो क्या हो, उसे आना तो चैहिए ताना, पेड़ा तो कोई भी नी दा, क्यारो कोई बात ने, हैंगे, मैं तो क्रोड पती हूँ, अने, उनको आना पड़ेगा, आज शायद होगा, मक्की तो आएगी, जब उखे बनेंगे तो तब के तब आएंगे, अने माल में बड़ी ताकत होती है, बड़ी ताकत होती है, लालवानी, तु खुद उड़ा, तबाही लाने के लिए, तो आपके इत भीट बहुत करणाव है यार्ड कि अच्पी शंदास लालवानी कर दिए लालवानी तूदर क्या खाड़ा कर रहा है तेरा बेटा है बहुत है पेटिया दामाद है लेकिन आज त्या कोई नहीं तू दन्वान में सेष लालवानी तू कंगाल है मैं वहां तू कंगाल है कंगाल नहीं हूं ऑधनमान और धन नहीं था घ्रवान हूं और भ्षकति है प्ञूड है कुछ मैं मैं कुछ मी कर सकता हूं यह से ही कहता है, तवलत से सब कुछ मिल सकता है, अगर शांती नहीं मिल सकती, लालवाणी, तु गंगार है, तु गंगार है, तु गंगार है, तेड़े ये पैसे, तेड़े ये पैसे कागज के कुपले है, मुझे नहीं चाहिए पैसा, तु गंगार है, तु गंगार है, ते मेरे पास कोई पैता नहीं तुम कर आ रहा है सर्जी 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 जंचरदास सर्जी मुझे मेरे बच्चों के पास ले चा रहा है मैं किरा रहे हैं मुझे मेरे बच्चों के पास ले चल जंचरदास अभे लगता है सर्जी बहुफफ होका है यह रोस नहीं हुए, आज सच मुझी में होस आगया है शीला, देखो कौन आया है बहिया शीला बहिया ए रो मत शीला, रो मत कैसे हो बहिया, अच्छे तो हो न? अच्छे हो, लेकिन तुघर छोड़ कर क्यों चलियाई? यही गुसे में चलियाई थी बहिया, लेकिन वह मेरे भूल थी बहिया, यह राम है इलुने मुझे लग्यों के होस्तिल में रखा है क्या रिष्टा है तुम्हारा शीला के साथ है अगर आप जानना ही चाहते है तो एक मिनित शीला मुझे बोलने दो इसमें डरने की कौन सी बात है मैं शीला से शादी करना चाहता हूँ अगर तुम्हें शीला से शादी करनी है तो अपनी घर वालों को हमारे यह क्यों ने बेचते है मैं मा को लेकर आपके घर आने ही बला था, लेकिन उसे पहले ही शीला घर छोड़कर आ गई दुनिया के सामने अगर इज़त की जिन्दगी गुजारना चाहते हो तो अपनी मा को लेकर हमारे यहां चले आना चलो शीला राप ये देखो मा, कैसा बनाए मने? अहरे वा, तू तो एक्सपर्ट हो गई मा, देखो कौन आया है इसे यहां क्यों ले आए हो इस घर में इसके लिए कोई जगा नहीं मा, जिससे अपने केवे पश्टावा हो, उसे माफ कर देना चाहिए बेटी, मा तो इंसान को किया जाता है अबर बेटी, लगता है मेरे घर में तीन सपोलों ने जैम लिया है इन सपोलों ने, बसने क्यालावार कुछ किया ही क्या पर लगते ही बेटे उड़ गए इस लगकी पर भरोसा था मुझे लेकिन इसने पर मुझे किसी से आख मिलाकर बात करने की काबिल नहीं छोड़ा मा, ये शिला की नादानी थी जजबात में ये अपने आप पर काबू नहीं पास सकी घर चोड़कर होस्टल में रहने गई और जब इसे अपने गलती का एसास हुआ मा तो फॉरन तुमारे चर्णों में लोट आई है ये दुबारा इसी गलती नहीं करेगी मा इसे माफ कर दो, मेरी खातिर अरे मेरा मुझ क्या देख रही हो चलो मा के पेर चोँ चलो मा मुझे माफ कर दो मा क्या क्या हुआ इसे शीला शीला, मेरी तरफ देख, बुछ से आख मिला कर बात कर तर्फ्र हाइने कि यए इसर नहीं नहीं रहेगी, मैं लोगों ने मुझे डशनेके रिखानेके में लाहिक नहीं रही नहीं नाच मेरी बुढ़ा पे पर तो धर ख्याल किया होता ना लेकिन तुझे किसी का क्याल नहीं है मैं जानता हूँ वो शक्स कौन है मैं शीला को उसका हक बिला करी रहूँगा लेकिन तब तक तुम उसे कुछ नहीं कहोगी तुम्हें मेरी किसम मैं दुनिया को दिखाने के किसी भी मा के पास यह सबूत नहीं होता कि उसके पेट का बच्चा किसका है जो मा कहती है वही दुनिया मान लेती है वही बच्चा मान लेता है और इसी से औरत की आबरू कायम है मैं जिसकी बहन कुवारे पन में ही मा बनने वाली हो और उसका भाई आबरू की बात करें तो अच्छा नहीं लगता मा शीला ऐसी लगकी नहीं है वहर मामने में बेकसूर है जरा सोचो मा मेरी गलती से उसके दिल पर क्या गुजरी होगी राम तुम्हें आमें दो पिसम के आदमी होते हैं एक तो दूसरों को जहर पिलाकर उन पर काबू कर लेते हैं दूसरे वो जो खुद जहर पिते हैं और दूसरों को वश्वे कर लेते हैं वाइब ऐसे ही होते हैं बेटे उसमें भी जान बूझकर तुम्हें मज़़ी काने की दावद्धी होगी ताकि वो तुमारे बच्चे की मा बन जाए इससे तुम उसके द्या करने लग जाओगी तुम उससे शाभी करोगी तुम कि माल किन बन जाएगी हमारा खांदान गरीब जरूर है लेकिन गरीब ही प्ना डंक नहीं मारती कि हम तलूत के लालची हो जाए अच्छा होता कि तुम दौलट के लालची होते कि ठीक दौलट कमाने की सोचते और इस वाक करदेन उठाकर बराबरी की हैस्यव से बात करते हैं मा महबत में अमीर करीब उच नीश नहीं देखी जाती है लेकिन शादी में हैस्यव देखी जाती है मुझे तुम लोगों से एक लाख रुपए चाहिए एक लाख यह तो दहेच हो गया तेरे लिए दहेच मांगना होता तो 20 लाख रुपए मांगती और तीजोरी के मुझ खुल जाते तुम चुक्क्यों होगे याद रखामर दो दिन के अंदर अगर एक लाख रुपए नहीं मिले तो इस बंगले की तरफ आँख उठा कर भी नहीं देखना ठीक है मैं आपकी मांग पूरी करने की कोशिश करूँगा भाई मैं तुम्हे ना कुरू बदे सकता हूँ लेकिन एक शर्थ पर तुम्हे दो साल के लिए दुम्हे जाना होगा और में लिए काम करना होगा आप दो साल की बात कर रहे हैं जबकि मैं तो जिन्दी की भार के लिए बिखने को तयार हूँ भाई मिया पहले तो तुम घंचोने को भी तयार नहीं थे कोई भी राम कहानी बिना बनवास की पूरी नहीं होती है मुझे नाकर पर कब मिलेंगे करा के लिए जाओ मिया एग्रिमेंट तयार एगा तुम उस पर साइन कर देना बस आपके बहुत बहुत शुक्रिया थेंक यू तमाको वाला पान खाओगे जी नहीं मैं चलता हूँ आजी तेरो बेटे आज़ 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 को, को ओ तमलुप ये का ओ नाओ ये जाओगे रहा हुआ झाक कर दोदो दो बहुत आज आज़, पो ओला को ओला एक ये जाओगे ये का ओले लो तुम्ट ये जो कर दो नो तुम लोग मुझे यहां क्यों लायो क्या चाहते हो मुझसे एक मिनिट एक मिनिट अच्छे बच्चे एक सांस में इतने सवाल नहीं पूछा करते हैं राइट तुम्हारे पहले सवाल का जवाब हमें अंडर वर्ल्ड के किंग रॉकी और हमारे राइट हैंड जुरुत है और तीसा तुम हमारे लिए काम करोगे और मिस्टर रॉकी अमर में हमेशा अपनी मा का हुकम माना है अब तक कोई दूसरा पैदा नहीं हुआ जो अमर को हुकम दे सेगी अच्छे वेल्सेट अमर वेलसेट आ लाइक इट जॉन विनोद को खतम कर दो विनोद हाँ तुमारा भाई विनोद क्या वो हमारी कैद में है क्यों नाम लिया और आवाज बदल गई अपने भाई से मिलना चाहोगे जॉन तुने काम करो भाई को भाई वा दो ले जाओ इसे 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 अचैट कर दो कर दो अमर तुम्हारी इन लोगों ने यह सब मेरे कर्मों का फ़ल है अमर भाईया मा कैसी है अच्छी है और शिला वो भी अच्छी है तुम जहां आए कैसे सब कुछ पताता हूँ जॉन सिंगापूर से मिस बटरफला कब आ रही है कल मॉनिंग राइट से होडल सिटिजन में इसके लिए सोजबी बुक कर दिया गड़ सर यह मिस लिली को कहा बेजा जा रहा है जहां एक दिन सभी को जाना है क्यों उसे कोई गड़ारी की नहीं अभी दगत नहीं लेकिन चौन हमारे धंदे में आदमी बहुत जल्द होशार हो जाता है वो बातें जो उसे नहीं जाननी चाहिए उन्हें जानने की कोशिश करता है इसलिए मैं छे मीने के बाद अपने हर आदमी का ट्रांसफर कर देता हूँ इधर से उधर और यहीं हमारी काम्यादी का राज है टॉप सीक्रिट मैं तयार हूँ काम बताइए यह मेरा सीक्रिट नंबर है इसे अच्छी तरह आपने दिमाग की कंप्यूटर में फिक्स कर लो सिक्स फोरेट वन फाइफ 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 गुड़ कल सुबह दस बजे सी रॉक होटर के सामने वाले बूच्छा में फोन करना काम तुम्हें पता दिये जाएगा हमारी बहन में ऐसी काउन से कमी है जो तुम्हें एक लाख रुपए देने पढ़ेंगे अगर में ना लट पाउतो हूँ नहीं अमर मैं तुम्हें अगरे नहीं जाने दूंगी मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी प्लीज अमर भी तुम्हारा ही नहीं मेरा भी भाई है और तुम तो सबस्ती चोटे हो चोटा जागा तो क्या बढ़ा धेगता रहेगा अब एक भाई की तकलीफ हम सब की तकलीफ है डेखो भाई-भाई एखो गया और मैं रह गया अरे मैं भी तो तुमारा साला भाई हूँ तुमारे बीवी का भाई यहले साला भाई क्लियर कट मैं क्यों पिछे दूंगा तुमारे साथ हलो हलो हमर तुम वक्त के बहुत पमद्ध हो हमें बहुत खुशी हुई फर्माईये जरा बूत के बार देखो गाड़ी में कौन बैठा है जाना जान है सर उसके साथ पुराने बिट पे पहुंच जाना वो तुम्हें पिस्तिल देगा पिस्तिल लेकर जॉन को ख़दम कर देना पीछे मेरे आदमी होंगे उनकी गाड़ी में बैठकर वहां से निकल जाना लेकिन सर ये मैं जानता हूं कि तुमने पहले कभी खुण ने किया है लेकिन ये तुमारा पहला टेस्ट है आप पुरानी बिच पर पहुंच कर उसे मिलूंगा और आपका काम होते ही आपको फोन करूंगा ओके सर आप बाइ आप मिस्टर जान आगे क्या प्रोग्राम है तुम बहुत चालाग हो अमर लेकिन मेरी नजरें भी बहुत तेज हैं तुमने बोस का साउंड रेकॉर्ड किया और ये साउंड तुम पुरिस को दोगे लेकिन इससे पहले मैं तुमें खत्म कर दूगा एक मिनिट जान एक मिन मैं तुमारा दोस्तों दुश्मन नहीं है ठीक है सुरा लेकिन कोई चालागी करने की कोशिश मत करना जरा बूत के बार देखो गाड़ी में कौन बैठा है जान है सर उसके साथ पुराने ब्रिज पर पहुंच जाना वो तुमें पिस्तिल देगा पिस्तिल लेकर जान को खदम कर देना है शे मीने के बाद अपने हर आदमी का ट्रांसर कर देता हूं इधर से वो धर क्या सोच कर गया है कुछ मिए अब मुझे क्या करना चाहिए तुम गाड़ी चला हूं मैं सब समझाता हूं देखो जान मैं अपने भाई को रॉकी के चंगल से चुड़ाना चाहता हूं अगर तुम मेरा साथ दो तो मैं तुम्हें सरकारी गवा बना कर बचा भी सकता हूं मुझे बंजूर है तो फिर सुनो रॉकी के कुटे हमारा पीछा कर रहे हैं ब्रिज पर पहुंच कर मैं तुम्हें गोली मानने का नाटक करूँगा और उनकी गाड़ी में बैटकर निकल जाओंगा मेरे साथ ही वहां आएंगे तुम उनके साथ चले जाना बाकी के बाते व में के आएंगा कर चलेटर कर दो है कहें हूँल प्जुख जए जए लुग्ने कर दोग्ने कर दो कर दो लुग्ने कर दो भी कर दो, जल्या है वो सब चले गया है अब जल्दी करो वग्स पहुत कम देखे जैसे के जॉन ने हमें बताया कि सिंगापूर से एक डांसर और उसके दो साथी होटल सिटिजन में ठेहरे वहें जो खास रॉकी के लिए शो करने आए हैं हम उन्हें उनकी कमरे में बंद कर देंगे यह यह लो यह कह रही है ए तु काँ है वो तंसंस तांस जो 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 तांस तांस तुट तुट यह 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 असली बटर क्या बुलते हैं असली बटर फ्लाइ फंपोल लगता है वो लोग आगे येस तुम्ही मिस बटरफ्लाई हो नहीं तो हम तुमको मधू मधु नगता है कहे को पूछा ऐसे पूछा चला तुम लोगों को बॉस में बुलाया है, शोका वक्त हो गया शोका? तुम लोग जाके लॉबी में वेट करो, हम रेदी होकर आता है जाओ बादो या, या, या या, या कि वेप्र में? कि याओ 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 कि लोगो या या हुटों में दभी है जो सांसों में छुपी है जो कहनी है तुझते ही वह बाद हुटों में दभी है जो सांसों में छुपी है जो कहनी है तुझते ही वह बाद जो करने आई है वो करके जाएगी यह है तयामत जिरात दियात हुटों में दभी है जो सांसों में छुपी है जो कहनी है तुझते ही वह बाद हुटों में दभी है जो सांसों में छुपी है जो कहनी है तुझते ही वह बाद कर दो कर दो जो दर्द तीरा है वो दर्द मेरा है आमिल में घंबात ले दिल के दिवानों को क्या गम जमाने का जो जलते है वो जले जीना है जो जीना है मरना है जो मरना है अब तो हमें साथ साथ कर दो करना है आदे आदे आख साथ में जुकी है जो कहनी को अच्छाइब अच्छाइब ओ आठाव कि आर्फट़ल गुर पुर्जु करत कि लधाव। को छिया खना के अ को सिबदिके गष्सक शञें कि नह बाव। कि गुण द thouº कि पुण धुम वो जिसने छीना है सब्खत रहने इस दिल का जीना किया हूँ हो रावा हमने भी कशम ली है हम उस दमगर का कर देंगे किस्सा तमाँ हजते गुदर जाएं ऐसा कुछ कर जाएं हम उस दमगर का कर देंगे किस्सा तमाँ हजते गुदर जाएं ऐसा कुछ कर जाएं हम को करें लोग याद हरा मरिया जो करने आई है वो करके जाएगी यह है प्यामती राज हरा मरिया फुटो में जभी है जो साथो में छुपी है जो कहनी है तुझ से वो बार वो तो में जभी है जो साथो में छुपी है जो कहनी है तुझ से वो बार वो यह है वान्दर्फूल मिस बटरफलाई तुम्हारा प्रोग्रम देकर हम बहुत खुश हुए हम आप तीनों को इनाम देना चाहते हैं मैं तो समझता था कि सिर्फ मेरा ही बाप इस दुनिया में कंजूस है लेकिन ये तो मेरे बाप को बाप निकला हमारा डांस देखा, खुश हुआ इनाम देने के लिए यहां बुला है और पकट लिया ये तो अंदर बटकर हमें अंदर बिठाने का प्रोग्राम बना रहा है तुम्हें क्या रव है, ख़मुश तुम्हें पता नहीं कि रॉकी की आँखों में एक्सरे मशीन फिट है जो इस दिवार के उस पाद भी देख सकती है तुम समझते हो कि ये नकली दाड़ी मुश लगाकर रॉकी को भास लोगए जोन कहा है उससे तुम्हें ने गोली मार दी ज्यादा चालाक बनने की कोशिश मत करो तुम्हें से पिले रॉकी के इशारवे नाचते पिरते है वैसे जॉन ने हम तक पहुँचने का अच्छा तरीका बताया पटरफलाए अब अपनी खेड़े चाते हो तो जॉन को हमारे हवाले कर दो वन्ना विनोद भया यही न अब तो बहुत मुश्कुल हो गया विनोद पहले तुम सिर्फ अकेले थे अब यह अकलमंद अपनी महबूबा साले को भी साथ लेकर आ गया चार जिन्दगियां दाव पर लगी है लेकिन सबसे पहले मैं तुम्हारी जिन्दगी का खात्मा करूगा रॉकी दिनोद को छोड़ दे और उसके बदले में मुझे माल डाल क्यों इतनी जल्दी दब्रागा है किसकी जान कितनी कींटी है इसका पता रॉकी को है इसी लिए अब तक तुम लोग जिन्दा हो चलो एक सौदा करते हैं मैं तुम चारों को रहा कर देता हूं लेकिन पहले तुम मुझे जान का पता पता दो ठीक है मैं बताता हूं नहीं अमर ऐसा मत करना जान हमारी जिन्दगी की गारेंटी है अगर तुमने इसे जान का पता बता दिया तो यह हम सब को खतम कर देगा ठीक है तो एक एक करके अपना इंजाम देखो जान हाजर है सर लेकिन अपकी बार जान की जान का सौदा बहुत मेंगा पड़ेगा तुमको यह हुआ है जान की जान की 95 जान की जान की कआ Dallas ऑ की में आन गया Cå को पुम है कुड़ु बटाटर। हुआएएएएएएएएएएएएएएएए अजसा हुआएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए-ई-अ-फ-जस-5- đến-च-'re-फ-फ-Butt-ई? करें अज़िए और दो जाए है अज़िए लेकर आया हैं इनकी शूरत नहीं देखना चाहते हैं हम भटक गये थे मां कि दौब दोथ की चकाटॉन में मेरी आंखे मां की मंता को नहीं पहचान सकते मैंसे जिए घर दमदो कर गिर्वी हो गया था और गिर्वी रख्यू चीज की इस दुनिया के बाजार में कोई कीमत नहीं होती मैं भूल गया था कि मां के छत्रचाय में जो सुख है वो सोने के जंजीरों की गयाद में कभी नहीं है मुझे माप कर दे मां, मुझे माप कर दे मां कसूर सारा मेरे ही था माची मैं ये भूल गई थी कि शादी के बाद माईका पराया हो जाता है और सस्राल ही लड़की का घर बन जाता है और सास मा बन जाती है और मां की इज़त करना हर बेटी का फर्स है मगर मैंने तो आपको सास ही समझा और सास समझ का बोरे मर्दब में आकी नेज़ती कर दी मगर आप तो मा है मा अपने भूले बच्चे बच्चों को मा कर देती है माजी आपने भी माँ कर दीजिये अमर इने के लिए मेरे पाउँ छोड़ कर कैसे कह दू मा सुना है मा के पाउँ तले जन्नत होती है और दुन्या की कोई भी माँ अपने बच्चों को ठोकरा कर उनके लिए कभी जन्नत के दरवाजे बंदने ही करती अमर अपना प्यार बड़ा हाथ इनके सर पर रखतो माँ और इने अपनी शरन में ले लो माजी अरे अमर तो आश्या को लेकर कहाँ चला गया था या उसके पिताची उसका इंतजार करते करते नजावे कहाँ चले गया है वही मैं कहीं नहीं गया मैं तु बाहर बेठा बगवान की नाम की माला जपड़ा था डैडी आप अरे माला अरे असा बेटी अपने पापों का प्राइशीट करने के लिए स्वेट जी भगवान की माला जप रहा है अरे तुम चिपकरो नहीं चंचल दाज कितना बोड़ता है अरे आप लोग ऐसे मेरी तरब आखें फार फार के क्या देख रहे हो अरे अरे अंबर तुने मेरी पत्कत जवाब ही नहीं दिया तो आशा को लेकर कहा क्या था मा अगले हफ्ते शीला बेंच की शादी है इसलिए आशा को साथ लेकर भाईया भावी को मना के घर वापस आने कया था थिक है अच्छ ए क्या सेग양 जी चाहते है कि शीला की शाधी के साथ-साथ तेरी और आशा की भी शादी हो जाय सब्वाराई एक साथ दो दो शादियां, एक शादी में शीला बेटी इस घर से बार जाएगी और दूसी शादी में आशा बेटी इस घर में बहू बन कर और फ्लाइट का टाइम हो गया है, डेका हूं जल जी करो कैसे फ्लाइट कमाल है अमर ने आपको कुछ नहीं बताया यह दो साल के लिए दुबई जा रहा है यह दिखिया अग्रिमेंट क्या यह नहीं हो सता अगले हटे इसकी शादी है और शादी के बाद यह ही रहेगा मेरे पास कोई बात नहीं है बेहन जी लेकिन मैंने जो इसे एक लाख रुपया दिया था उसका क्या होगा एक लाख? कैसा एक लाख? बेहन जी, अमर को अपनी बेहन की शादी के लिए एक लाख रुपए के ज़रुवत थी इसलिए इसने दो साल के लिए दुबई जाने का ये एक्रिमिन्ट किया था अब अगर आपको नहीं भेजना है, तो एक लाख रुपए बापिस देदीजे अमर, दूसरा कोई रास्ता नहीं था माँ अड़े बेहन जी, चिंता की क्या बात है, लाल वही अभी जिंदा है मैं आपको भी एक लाख रुपए का बेलरच चकात के देता हूं, clear cut नहीं सेच जी, मैं आपसी रुपए में ले सती अरे क्यों नहीं लेंगी, मेरी बेती की भी तो जिंदिगी का शवाल है नहीं रैड़ी, आप इनको नहीं जानते, ये आपसे पैसे नहीं लेंगी मैं अमर के लिए दो साल तो क्या, जिंदेगी भर इंतिजार कर सकती हूं अरे यार, वाट नॉंसें अमर, अमर, तू, तू यहां तू आया है मा, अधालत में मुझे रहा कर दिया है वैसे मैं आपको मुझे दिखाने के लाइक तो नहीं हूँ मैं तो सिर्फ अमर भाया की अमानत देने आया था अमानत? कैसी अमानत? अमर ने अपनी जान पर खेल कर मुझे बचाया है जिस टॉकी नाम के बंदमाश की कैद में मैं था उसके साथियों को माल समेख पुलिस में पकरवा दिया है ये दस लाख रुपे का चेक पुलिस ने इनाम और कमिशन के तौर पर अमर भाया को दिया है जूटी, हरेभी, क्या समझता है तो अपने आपको मुझे से पूछे दिना लाख रुपे का दहिश जो ना मंजूर करेगा तो इस लाख रुपे के लिए दो साल के लिए दुबाई जाएगा मुझे कहेगा बल्यार भावी को मना नहीं कहा था और फिर खुद गुंदों के साथ मारा मारी करके अपनी जान जोकर में डालेगा क्यों? क्यों चुपे आप? यह कैसा बेटाली आएए आप? क्यों आप दिली कभी कुछ नहीं सोचता? कुछ नहीं करता? क्यों गुदों करता? इसाथ दूसरों के लिए? दूसरा गुदों के लिए? दूसरा कोण है इस घर में, मा? तुम दूसरी हो या अशर भाईया भापी दूसरी है विलो भाईया दूसरी है या शीला बहें तुम, तुम, तुम सबी तु मेरे अपने ओनाप, तुम हरे से मैं, मेरे इस दुनिया में कοई नही है, मेरे इस दुनिया में कोई नही है माँ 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 अरे तंजलाज क्यों उचड़ता रहता है सीदी तरह ख़़ा रहे सीदी तरह ख़़ा रहे पहन जी ये लीजी ये क्या है ये एक लाख रुपए है अरे पर आप इसे वापस क्यों कर रही है मेरे बेते राम की ये शर्थ है कि जब तक मैं देहज के लाख रुपए वापस नहीं करूँगी वो बहु को घर नहीं लाएगा शाट अबहन मुझे माफ करीजिये मैं बहुत शर्मिंदा हूँ अरे अरे ये क्या कर रही है आप आपको तो खुश होना चाहिए कि राम ने आपको सही रास्ते पर चलने की रहा पताई और दहेज के बाप से बचा लिया अरे चंचल्दाश ये दुर्गा देवी ने शार्दाद देवी के हाथ में क्या दिया वो एक लाक रुपे दैज के वापस कर दिया अरे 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 बड़ी देवेखूफ और थै मैं होता तो एक पैसा ना देता सेज जी फिर आपने लालाज की बाप की अरे चंचर्दाश अकड़ की बात कराकर आदमी हूँ बढ़ने में थोड़ा टाइम तो लगे गा ना पिता जी हाँ आई अब ये गंगाराम के हाथ में क्या पैकट है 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 पिता जी पिता जी अरे वड़ी इस पैकट में क्या है ये तोला राम के बेटे गंगा राम का बेटा राजा राम अरे तु शाकर में बोड मेरा कोता है शब्दों में भी खर्चा करता है शब्दों में भी हिसाब किताब करते हैं पिताजी या पिताजी मुदिखाई करेंगे या नहीं पिताजी तुमने पोत्रे की मुदिखाई है ये रोग पिताजी ये मैं क्या देख रहा हूँ अरे ये कोई चुटकी तो लेना ये कोई चुटकी लेना का तरीका हुआ अरे गंगाराम क्या हो गया बड़ी मैं समझा था कि मैं कोई सपना देख रहा हूँ आज तक हम लोगों के लिए आपके जब से कभी चवण ही नहीं निकली थे और आज पूरा पाकिन दे दिया आज अरे मेला पोता है मेला सायाम माल इसका है किनना बड़ा परिवर्तन कितना बड़ा परिवरतन शौभा जोतीश की बात सच ने कली बेटे का जनम होती मैं माला माल और पिता जी गंगारी करराम आनने रॉक रूख क्या ओर हो अब इसको वापस कर दो, अले अले सुन मेरी बात, इतना बड़ा हो गया है गंगाराम, उटसे बैसे नहीं समलती तो इस छोटी से बच्ची सी का समेंगे, जब बड़ा हो जाएगा तो मैं देदूगा चंचल, आसिको ठंडा पिडा करा, जाना, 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 आसिर्गा हो गयार, जाना, जाना, ट्लिएल्यटक्ट।